नसीब वालों को मिलती है 2 june की रोटी। हम आपको आंकड़ों के जरिए इस कहावत का मतलब समझाएंगे। आज 2 june है, इसलिए डाइनिंग टेबल से लेकर सोशल मीडिया की वॉल तक 2 june की रोटी पर भरपूर ज्ञान परोसा जा रहा है। कोई इस पर जोक बनाते हुए पूछ रहा है, आपने 2 june की रोटी खाई क्या? तो कोई 2 june की रोटी बहुत मुश्किल से मिलती है या 2 june की रोटी नसीब वालों को मिलती है जैसा कैप्शन लिखकर अपने ज्ञान की गंगा बहा रहा है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Vop Hindi पर। मैं हूं आपके साथ Mayank Tiwari. 2 june की रोटी एक पुरानी भारतीय कहावत है और इसका मतलब है कि दो टाइम यानी दोपहर का भोजन जिसे हम लंच कहते हैं और रात का भोजन यानी जिसे हम डिनर कहते हैं, इससे इसका अंदाजा लगाया जाता है। अवधी भाषा में जून का मतलब समय से होता है, इसलिए हमारे घर के बड़े बूढ़े या पूर्वज इस कहावत का इस्तेमाल दो वक्त यानी सुबह शाम के खाने को लेकर करते हैं। इस कहावत के जरिए वो अपने बच्चों को थोड़े में ही संतुष्ट रखने की सीख देते थे। उनका मानना था कि मेहनत करके गरीबी में अगर दोनों टाइम खाना भी मिल जाए वही सम्मान से जीने के लिए काफ़ी होता है। गरीबी और भूख एक दूसरे के पूरक हैं। भूख लगेगी तो रोटी चाहिए होगी। रोटी कमाना आसान नहीं है, रोटी बड़ी मेहनत से कमाई जाती है। इसलिए 2 june की रोटी की चिंता और चर्चा कभी खत्म नहीं होती। देश की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था। इंदिरा गांधी से लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक बावन साल में बारह प्रधानमंत्री बदल गए। देश का गरीब मानो सियासी मोहरा बनकर रह गया। उन्नीस सौ इकहत्तर के जनगणना के मुताबिक तब भारत की चौवन करोड़ आबादी थी, जिसमें से सत्तावन फीसदी लोग गरीबी रेखा के नीचे थे। ग्रामीण से ज्यादा शहरी आबादी गरीबी रेखा के नीचे गुजर बसर करने को विवश थी। आंकड़ों की बाजीगरी में गरीबी कभी कम हो जाती है तो कभी बढ़ जाती है। गरीबी की परिभाषा और गरीबी की रेखा के नीचे रहने वालों का आंकड़ा भारत में हमेशा विवादित रहा है या विवादों में रहा है। सरकारें दशकों से गरीबी हटाओ और कोई भूखा नहीं सोएगा जैसे नारे देकर कई योजनाएं लागू तो कर चुकी है। इन सब के बावजूद लाखों लोग आज भी 2 june की रोटी के लिए मोहताज हैं। अंत्योदय योजना से लेकर मनरेगा और वर्तमान में केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के जरिए चलाई जा रही फ्री राशन की योजनाओं के बावजूद 2 june की रोटी की समस्या कब खत्म होगी, इसका जवाब अब तक नहीं मिल सका है। दो हज़ार बाईस के ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रिपोर्ट के माने तो भूखमरी के मामलों में भारत दुनिया के एक सौ इक्कीस देशों में एक सौ सातवें नंबर पर है। हालांकि इस रिपोर्ट के आंकड़ों को सरकार ने पूरी तरह से खारिज कर दिया है। इससे पहले दो हज़ार ग्यारह में कांग्रेस की अगुवाई वाली तत्कालीन यू पी ए सरकार ने भी हंगर इंडेक्स के दावों को खारिज किया था। दशकों से देश में चुनावी मुद्दा बन चुकी गरीबी हर साल बजट में आने के बाद कुछ समय तक सुर्खियों में जरूर रहती है। साल दो हज़ार बीस में संयुक्त राष्ट्र संघ की ओर से जारी यू एन डी पी की रिपोर्ट में कहा गया था कि भारत की कुल एक सौ पैंतीस करोड़ आबादी में से बाईस करोड़ लोग गरीबी रेखा के नीचे अपना जीवन यापन कर रहे हैं और दुनिया में गरीबों की संख्या के मामलों में भारत का स्थान सबसे ऊपर यानी शीर्ष पर है। हालांकि इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया था कि भारत में बीस साल में चालीस करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर निकले हैं। दो जून की रोटी वाली कहावत कब बनी इसका कोई स्पष्ट प्रमाण तो नहीं, लेकिन जब तक दुनिया रहेगी ये कहावत तब तक प्रासंगिक बनी रहेगी। कुल मिलाकर पूरी स्टोरी देखने के बाद आप समझ गए होंगे कि दो जून की रोटी कितने नसीबों से मिलती है। राष्ट्र से जुड़ी हर बड़ी खबर के लिए जुड़ रही है Vop Hindi के साथ। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कर दीजिए, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, दबा के शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में जाकर बेबाकी के साथ अपनी राय रखिए।